बचपन में जब इंग्लिश पढ़ाई जाती थी तो सबसे पहले कैपिटल लेटर्स पढ़ाए जाते थे, उसके बाद स्मॉल लेटर्स पढ़ाए जाते थे और उसके बाद में सभी स्कूल्स में नहीं, कुछ स्कूल्स में और मैक्सिमम इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में तो एक अलग टाइप की राइटिंग सिखाई जाती थी जिसे बोलते थे cursive writing. Cursive writing उस फॉर्म को बोलते थे जिसमें लेटर थोड़े से इटैलिसाइज होते थे और आपस में एक दूसरे को कनेक्ट करते हुए रनिंग राइटिंग में लिखे जाते थे, जिससे राइटिंग स्पीड थोड़ी फास्ट हो जाए कंपेयर टू ब्लॉक लेटर्स। मगर 2013 में कुछ स्कूल के स्टूडेंट्स की स्टडी हुई जिसमें ये पता चला कि उनकी typing speed उनकी cursive writing की स्पीड से थोड़ी सी ज्यादा फास्ट है। और मजे की बात यह है कि इसके तीन साल पहले ही 2010 में यूएसए ने अपने कॉमन कोर स्टैंडर्ड्स के syllabus से cursive writing सिखाना बच्चों को बंद कर दिया था और cursive writing की जगह वो इनको लैपटॉप पे और टैबलेट पे टाइपिंग सिखाने पे ज्यादा फोकस कर रहे थे। इनफैक्ट अब मैक्सिमम इंडियन स्कूल्स ने भी ये cursive writing जो पहले सिखाई जाती थी इसको पढ़ाना बंद कर दिया और इस बात का कोई लॉजिक भी नहीं है। मैंने स्कूल्स में cursive writing पे कई घंटे बर्बाद किए थे, मगर हम टेक्स्ट बुक्स में, कंप्यूटर पे, मोबाइल पे, हर जगह पे केवल ब्लॉक लेटर्स की ही इंग्लिश पढ़ते हैं, cursive writing कहीं हम नहीं पढ़ते हैं। तो फिर cursive writing लिखने का क्या पॉइंट है? अगर आपको कोई स्कूल का बच्चा cursive writing सीखता हुआ मिले तो उनके पेरेंट्स को ये वीडियो जरूर दिखाइए और उनको कहिए।